स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे YouTube चैनल में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं क्लास टेंथ अलजेब्रा का प्रैक्टिस सेट 6.6, जिसमें हम लोग जानेंगे किसके बारे में, तो पाई डायग्राम के बारे में हम लोग यहाँ पर सीखने वाले हैं। ठीक है, पाई डायग्राम कैसे ड्रॉ किया जाता है और इसके रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस हैं उनको हम लोग सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो चलिए फिर डायरेक्टली हम लोग प्रैक्टिस सेट को स्टार्ट करते हैं। तो देखिएगा, ये है आपका Question number 1। इसमें क्या दिया है, the age group and number of persons who donated blood in a blood donation camp is given below, draw a pie diagram from it. यानी ये जो इन्फॉर्मेशन दी गई है ना बच्चों, इसके लिए हमें क्या करना है, तो पाई डायग्राम यहाँ पे ड्रॉ करना है। ठीक है, तो पाई डायग्राम कैसे ड्रॉ किया जाता है चलिए आप लोगों को सिखाती हूँ। देखो यहाँ पे लिख दिया हमने सॉल्यूशन। ठीक है, पाई डायग्राम ड्रॉ करने के पहले आपको क्या करना होता है, इस प्रकार से टेबल बनाना होता है जिसमें तीन कॉलम्स होते हैं। ओके, तो यहाँ पर क्या आएगा बच्चों, तो यहाँ पे देखो क्या दिया है, एज ग्रुप दिया गया है और इधर क्या दिया है, नंबर ऑफ पर्सन्स। ठीक है, तो यहाँ पर हम लोग क्या लिखेंगे, एज ग्रुप। ठीक है, पहला सवाल अच्छे से देख लो, फिर दूसरा तीसरा तो आप खुद से भी कर सकते हो, क्योंकि देखो फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड ये तीनों के तीनों सेम टू सेम है। ठीक है, इसलिए इसको अच्छे से समझ लीजिए। यहाँ पे लिखिए, अ, एज ग्रुप किसमें है, ईयर्स में। उसके बाद इधर क्या लिखोगे बच्चों, यस नंबर ऑफ पर्सन्स। ठीक है, और यहाँ पर क्या आएगा अभी बताती हूँ, पहले हम लोग इसको लिख लेते हैं। ठीक है, तो देखो यहाँ पे एज ग्रुप पहला क्या दिया है, 20 से 25। तो 20 से 25 के एज ग्रुप में नंबर ऑफ पर्सन्स कितने हैं, 80। तो यहाँ पर लिख दीजिएगा 80। ठीक है, फिर देखो 25 से 30 है, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों 25 से 30, और इसमें नंबर ऑफ पर्सन्स कितने हैं, 60। यहाँ पे लिख दिया हमने 60। ठीक है, फिर उसके बाद क्या है, 30 टू 35। ओके, यहाँ पे लिख देते हैं, देखो इसमें नंबर ऑफ पर्सन्स कितने हैं, 35, तो यहाँ पर हमने लिख दिया बच्चों 35। ठीक है, फिर उसके बाद नेक्स्ट क्या है, 35 टू 40, इसमें नंबर ऑफ पर्सन्स जरा देख लीजिए कितना है, 25। ओके, अब देखो बच्चों आपको करना क्या है ना, इसका टोटल करना है। क्या करना है, टोटल। किसका टोटल, तो ये जो फ्रीक्वेंसी दी रहेगी ना उसका टोटल करना है। ठीक है, ये क्या है बच्चों, ये ना आपका फ्रीक्वेंसी ही है। ओके, तो चलिए फिर इसका टोटल कर देते हैं। तो 80 और 60 कितना हो जाएगा, 140, 140 और ये 35 और 25। चलो यहाँ पे हम लोग जोड़ करके देख लेते हैं। पाँच पाँच दस का जीरो एक आ गया, फिर चार एक पाँच, पाँच तीन आठ, आठ दो दस का जीरो एक आ गया। मतलब यहाँ पे इसका टोटल कितना आया बच्चों, 200। ठीक है, अब ये तीसरे कॉलम में हम लोगों को क्या लिखना होता है, तो इसमें हमें लिखना होता है मेजर ऑफ सेंट्रल एंगल, यानी कि थीटा। ओके, हम लोग यहाँ पे क्या करते हैं, तो थीटा फाइंड आउट करते हैं। ओके, अब देखो थीटा हमें कैसे मिलेगा, तो यहाँ पर देखिए मैंने एक फॉर्मूला लिखा हुआ है, चलिए आप लोगों को बताती हूँ ये फॉर्मूले में है क्या। ठीक है, ये फॉर्मूला है थीटा निकालने का।
क्या लिखा है देखिएगा, number of score in component upon में क्या आता है टोटल नंबर ऑफ स्कोर्स, और फिर इसको मल्टीप्लाई करने का किससे, 360 से, ठीक है। तो ये सब कुछ क्या है, देखो बच्चों, number of score in component, इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि यहाँ पर ये जो 80 है ना, 80 क्या है बच्चों, number of score in component, तो इसको क्या करने का, ऊपर लिखने का, ठीक है। नीचे क्या आता है, टोटल नंबर ऑफ स्कोर्स। तो देखिएगा यहाँ पे टोटल नंबर ऑफ स्कोर्स कितना है, देखो यहाँ पे जब हमने इसको प्लस किया था तो कितना आया था, 200 आया था ना, तो यहाँ पर आप क्या लिखोगे बच्चों, 200। फिर उसके बाद हमें मल्टीप्लाई करना होता है किससे, 360 से, ठीक है। ये 360 से हम मल्टीप्लाई क्यों कर रहे हैं, क्योंकि देखो ये जो भी डेटा है ना उसको हम लोग रिप्रेजेंट करेंगे ये सर्कल के अंदर, यानी कि इस पाई डायग्राम की मदद से, ठीक है। अब देखो बच्चों, आप लोग एक बात जानते हो कि जो आपका सर्कल होता है, ठीक है, ये सर्कल का मेजरमेंट कितना होता है, यहाँ पे अगर मैं कोई एंगल बनाऊं तो ये कितने डिग्री का होगा, 360 डिग्री का होगा ना, पूरा कितने डिग्री का होता है, 360 डिग्री का होता है। इसके लिए हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, 360 से मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए अभी इसको सिंप्लीफाई कर दीजिए। तो चलो करके देखते हैं कितने बार में जाएगा। तो यहाँ पे देखो मैं अलग से कर रही हूँ, ज़ीरो से ज़ीरो गया, ये वाले ज़ीरो से ये वाला ज़ीरो गया, फिर टू वन ज़ा टू, टू फोर ज़ा एट। अब इन दोनों का मल्टीप्लाई कर दीजिए तो फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, टू आ गया, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, मतलब यहाँ पे आ गया बच्चों वन हंड्रेड एंड फोर्टी फोर, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं one hundred and forty four degree. Okay, याद रखना यहाँ पे जो भी आपको वैल्यू मिलेगा वो किसमें मिलेगा, यस एवरीवन, तो डिग्री में ही मिलेगा, ठीक है। अब चलिए यहाँ पे अगला वाला जो है इसके लिए हम लोग सेंट्रल एंगल निकाल लेते हैं। तो देखो number of score in a component कितना है, 60 है, तो यहाँ पे लिख देंगे 60, ठीक है। टोटल कितना है 200, यहाँ पे लिखिएगा 200, फिर उसके बाद मल्टीप्लाई करना 360 डिग्री से, ठीक है। चलो अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो अब मैं इधर करती हूँ, ठीक है। क्या है, छः ज़ीरो डबल ज़ीरो, यस ज़ीरो ज़ीरो गया, ये वाला ज़ीरो से ये वाला ज़ीरो गया, फिर टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, है ना, इसमें से वन बचेगा, मल्टीप्लाई करो, सिक्स एट ज़ा कितना होता है, फोर्टी एट होता है, फिर एक सौ आठ कितना आ गया बच्चों, one hundred and eight degree, ठीक है। फिर उसके बाद ये कर लेते हैं, तो thirty five upon two hundred into क्या आएगा, थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी डिग्री। चलिए अभी इसको सिंप्लीफाई करते हैं, तो पैंतीस इधर बीस मतलब दो सौ इधर ये, ठीक है। अब ये किससे जाएगा, तो ज़ीरो ज़ीरो गया, बराबर। फिर हम एक काम करते हैं, फाइव से इसको कैंसिल करते हैं, तो फाइव सेवन से थर्टी फाइव, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी। अब इसको फोर से कैंसिल करो तो फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, है ना, नाइन सेवन से क्या होता है बच्चों, तो सिक्सटी थ्री होता है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, सिक्सटी थ्री डिग्री, ठीक है।
फिर उसके बाद ये देखो ये वाला कर लेते हैं, twenty five upon two hundred into three hundred and sixty degree. तो चलिए इसको सिंप्लीफाई करते हैं। तो twenty five upon two hundred into three hundred and sixty degree. तो अब ये कैसे कटेगा, तो ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड होता है ना, ट्वेंटी फाइव एट ज़ा, देखो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव एट ज़ा हो जाएगा बच्चों टू हंड्रेड, यही होगा, ठीक है, हाँ यही होगा। अब इसको एट से कैंसिल करो तो आठ से जाएगा, एक बार देख ही लेते हैं, चार, यस, कितना आएगा बच्चों, फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। तो ये लीजिए हमने लिख दिया। अब देखो बच्चों आप लोग को एक बात बताती हूँ, इसका जो टोटल है ना वो हमेशा क्या होना चाहिए, 360 डिग्री ही होना चाहिए। अगर इसका टोटल 360 डिग्री नहीं आता है तब आप समझ लीजिए कि आपने कहीं ना कहीं पे तो गड़बड़ की है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग चेक कर लेते हैं कि इधर इसका टोटल 360 आता है कि नहीं आता है। तो चलो देखते हैं। देखो आठ चार बारह, बारह और तीन, बारह तीन कितना होता है पंद्रह, पंद्रह पाँच बीस का जीरो, फिर ये दो आ गया, फिर चार छः चार दस, दस चार दस दो बारह, ठीक है, बारह और चार सोलह, फिर ये एक आ गया, फिर एक एक दो, दो एक तीन, मतलब देखो बच्चों यहाँ पे इसका टोटल कितना आया 360 डिग्री, यानी कि हमने ये जो भी कैलकुलेशन किया है वो एकदम सही है, कुछ भी गलत नहीं है, ठीक है। तो ये वाला प्रोसेस आपको समझ में आया ना, ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है। जो भी ये दो कॉलम में दिया गया उसको सीधे सीधे लिख दीजिए, उसके बाद जो फ्रीक्वेंसी दी रहती है उसका टोटल कीजिए, और फिर उसके बाद ये वाला फॉर्मूला लगाइए और आप लोग डिग्री में जो भी मतलब ये थीटा का वैल्यू आप लोग फाइंड आउट करते जाइए, ठीक है। अब उसके बाद क्या करना है, इसको रिप्रेजेंट करना है पाई डायग्राम में। अब कैसे होगा आपको बताती हूँ। तो सबसे पहले तो आप एक सर्कल बना लीजिएगा, मैंने ऑलरेडी ये सर्कल बनाया हुआ है, ठीक है। ये मेरा क्या है बच्चों, पाई डायग्राम, ओके चलो पाई डायग्राम। अब इसमें इसको कैसे दिखाना है, तो इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी किसकी, तो इसकी, इसको क्या कहते हो, प्रोटेक्टर कहते हो ना, यस, तो इसकी ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। देखो बच्चों ये क्या है, तो ये मेरा सेंटर है, ओके सेंटर है ना, हाँ बीच में आ रहा है कि नहीं, थोड़ा सा इसको इधर ले लेते हैं। देखिए बच्चों इसका सेंटर ना कुछ यहाँ पर आएगा, देखो मैंने बीचों बीच में ये सेंटर ले लिया है, ठीक। अब उसके बाद आपको क्या करना है, तो आपको एक लाइन खींचनी है सीधी सी, चाहे आप इधर भी खींच सकते हो, यहाँ पे कहीं पे भी खींच सकते हो। तो चलिए मैं एक सीधी सी लाइन इस प्रकार से खींच देती हूँ। ये लीजिए मैंने खींच दिया, स्केल की मदद से आपको खींचना है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखना, ओके। इतना काम कर लिया। अब उसके बाद से आप लोग प्रोटेक्टर ले लीजिए और यहाँ पर ना ये जो थीटा का वैल्यू है वो आप देखते जाइए और यहाँ पे एंगल्स बनाते जाइए, ठीक है। तो देखो यहाँ पे पहला कितना है बच्चों, 144 डिग्री, मतलब इस एज ग्रुप में सेंट्रल एंगल कितना है 144 डिग्री। तो क्या करोगे, प्रोटेक्टर लेना है आपको और फिर इधर आपको रखना है। देखो जैसे आपको मेजर करने तो आता ही होगा, ये रहता है आपका प्रोटेक्टर, ठीक है।
और हमें क्या लेना है? 144 ना, तो 144 कहाँ पर आएगा बच्चों? तो सपोज करो यहाँ पे है 140, ठीक है, 140 और इधर है 150। तो आप लोग जानते ही हो 140 और 150 के बीच में 10 छोटे-छोटे लाइंस होते हैं। अगर आप देखोगे ध्यान से अपने प्रोटेक्टर पे तो वहाँ पे छोटे-छोटे लाइंस होते हैं कुछ इस तरीके से, 1 2 3 4, फिर ये बड़ा वाला थोड़ा सा 5 होता है, फिर 1 2 3 4, इस तरीके से 10 छोटे-छोटे लाइंस होते हैं। ओके, तो आपको 144 लेना है ना, तो 40 से क्या करोगे बच्चों, 4 आगे जाओगे, ये 140 है, ठीक है, 4 आगे जाइएगा तो ये 141 हो जाएगा, 42, 43, 44, मतलब यहाँ पर क्या आएगा बच्चों आपका 144 डिग्री, ठीक है। तो चलिए जल्दी से एंगल बना लेते हैं। तो देखो बच्चों ऐसे रखिएगा, और 144 कहाँ पे आ रहा है ज़रा देख लो अच्छे से, 100, देखो यहाँ से लोअर वाला लिमिट काउंट कीजिएगा, ठीक है। तो 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100, 100 के बाद 140 ये रहा, और 140 के बाद मुझे 4 और आगे जाना है, मतलब कुछ यहाँ पर आएगा। देखो इस तरीके से आप लोग निशान बनाइएगा, और फिर उसके बाद क्या करना है, तो ज़्यादा कुछ नहीं करना, इसको ऐसे जॉइंट कर दो एक लाइन के थ्रू, ऐसे करके यहाँ से एक लाइन खींच दो, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो एंगल बना है ना, ये कितने डिग्री का है, ये है 144 डिग्री का, ठीक है। और ये कौन से एज ग्रुप का है बच्चों, तो 20 से 25, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 20 से 25, ठीक है, समझे ना अच्छे से। फिर उसके बाद देखिए बच्चों क्या है 108। अब आपको क्या करना है, तो ये जो आपका प्रोटेक्टर है उसे आप यहाँ पे रखिएगा और 108 डिग्री का एंगल बनाइए, ठीक है। चलिए बना लेते हैं। तो यहाँ पे रखिए बच्चों और 108 डिग्री का एंगल बना लीजिए। तो काउंट कर करते जाइएगा, 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100, 100 के बाद क्या करोगे, 8 और आगे जाना है। जैसे यहाँ पे हम लोग 4 आगे गए थे ना, अब हमें 8 आगे जाना है। जैसे कि यहाँ पे है 100, ठीक है, यहाँ पे है 100, तो 100 से 8 आगे जाइए, 1 2 3 4 5 6 7 8, मतलब यहाँ पर क्या आएगा बच्चों आपका 108 आ जाएगा, ठीक है। तो चलो मैं यहाँ पे थोड़ा बनाने की कोशिश करती हूँ। 108 मेरा तो लगभग लगभग यहाँ पर आएगा, बाकी आप अपने हिसाब से अपना देख लीजिए अपने नोटबुक में, ठीक है। तो ऐसे करके हम लाइन खींच देते एक, कितने डिग्री का एंगल बना, 108 डिग्री का। तो यहाँ पे हम लिख देंगे बच्चों 108 डिग्री। कौन से एज ग्रुप का है, तो 25 से 30, तो यहाँ पर लिख दीजिएगा 25 से 30, ठीक है। फिर उसके बाद क्या है बच्चों, 63 डिग्री। तो 63 डिग्री कहाँ पर आएगा, तो देखो फिर से आपको प्रोटेक्टर लेना है और इसे आप यहाँ पे रखिए और फिर एंगल बनाइए, कितने डिग्री का, 63 डिग्री का। ओके, तो कैसे रखोगे, यहाँ पे रखिएगा इस प्रकार से, ठीक है, ऐसे रखिए। और 63 कहाँ पर आएगा, तो लोअर वाला हमेशा काउंट कीजिए, 10 20 30 40 50 60, और ये 3 आगे पहुँच गए तो यहाँ पर आएगा लगभग लगभग, ठीक है। तो फिर अभी इसको ऐसे ज्वाइंट कर दो, मतलब यहाँ से एक लाइन खींच दो सीधी सी। यस, यहाँ पे कितने डिग्री का एंगल बना? तो यहाँ पे एंगल बना है बच्चों 63 डिग्री का। इसका एज ग्रुप लिख दीजिए तो कितना? थर्टी टू थर्टी फाइव, ठीक। अब उसके बाद बच्चों लास्ट में क्या है? तो लास्ट में है आपका 45 डिग्री। तो देखो आपको एक बात बताती हूँ, ये जो लास्ट वाला बच्चा है ना, ये कितना होगा? तो ये 45 अपने आप ही हो जाएगा, मतलब इसे आपको फिर से मेजर करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये पूरा कितना है, ये पूरा कितना है 360, ठीक है। 360 में से ये सारे एंगल्स तो हम लोग बना चुके हैं, मतलब जो बचा हुआ वाला पार्ट है ना बच्चों, वो क्या होगा, वो 45 डिग्री ही होगा, ठीक है। तो अगर आप लोग अपनी नोटबुक में कर रहे होंगे तो यहाँ तक अगर आपने किया तो ये वाला आप ना इसकी मदद से मेजर करके देखो 45 डिग्री ही आएगा, ठीक है। तो चाहो तो आप इस प्रकार से डायरेक्टली लिख सकते हो, ये है 45 डिग्री जिसका एज ग्रुप आ जाएगा 35 टू 40, समझे? या फिर बनाना है तो बना लो, इधर से मेजर करो और फिर जाके करो, ठीक है, समझे कि नहीं? तो बस ये देख लीजिए आपका ये जो पाई डायग्राम है बच्चों बन करके तैयार हो गया। ऐसे ही करना है, ऐसे ही आपका जो दूसरा सवाल है ना उसे भी आपको ऐसे ही सॉल्व करना है। क्या करोगे, इस प्रकार से तीन कॉलम्स बनाओगे, फिर आपको थीटा का वैल्यू निकालना है और फिर उसे रिप्रेजेंट कर देना है पाई डायग्राम की मदद से, ओके। और ये था आपका फॉर्मूला, इसे भी आप लोग लिख लीजिएगा। तो फाइनली आपका ये जो फर्स्ट क्वेश्चन था बच्चों ये कंप्लीट हुआ, तो इसे आप लोग कर लो, उसके बाद फिर हम लोग देखते हैं दूसरा सवाल। चलिए बच्चों अभी हम लोग सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। तो देखिएगा बच्चों क्वेश्चन नंबर टू में क्या क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो यहाँ पे सब्जेक्ट्स दिए गए हैं और फिर क्या है बच्चों, हर एक सब्जेक्ट के मार्क्स दिए गए हैं, ठीक है। हमें क्या करना है, इस इन्फॉर्मेशन को पाई डायग्राम की मदद से रिप्रेजेंट करना है, ओके। तो क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको इस तरीके से कॉलम बनाना होगा, मतलब तीन कॉलम्स बनाने होंगे, ठीक है। तो पहले कॉलम में क्या आता है बच्चों, तो देखो यहाँ पे क्या है सब्जेक्ट, तो इधर आप लोग क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर क्या आएगा, तो मार्क्स आ जाएगा, यहाँ पे लिख देंगे हम लोग मार्क्स, ठीक है। और तीसरे वाले कॉलम में क्या आता है बच्चों, मेजर ऑफ सेंट्रल एंगल यानी कि थीटा, ठीक है। अब चलिए हम लोग एक एक सब्जेक्ट लिखते जाते हैं। तो पहला सब्जेक्ट क्या है बच्चों, इंग्लिश, ठीक है। और इंग्लिश के नंबर ज़रा बता दीजिए, फिफ्टी, तो यहाँ पर लिख दीजिएगा फिफ्टी, ठीक है। दूसरा सब्जेक्ट क्या है बच्चों, मराठी, तो यहाँ पर इसके नीचे हम लोग लिखेंगे मराठी, ठीक है। मराठी के नंबर देख लेते हैं सत्तर, चलिए अच्छी बात है, है ना, अच्छे नंबर लाए इसने मराठी में तो। चलो साइंस के देख लेते हैं अस्सी, तो साइंस के यहाँ पे हम लिख देते हैं, हाँ साइंस में भी अच्छा ही है। फिर मैथमेटिक्स, हाँ मैथमेटिक्स में सबसे ज़्यादा, चलो अच्छी बात है, नाइन्टी। फिर सोशल साइंस में सिक्सटी, सोशल साइंस में तो कम हो गया।
फिर उसके बाद हिंदी में कितना? पचास। चलो हिंदी और इंग्लिश का बराबर ही है। सोशल साइंस का मैंने नहीं लिखा ना, सिक्सटी। चलिए ये लीजिए, हमने लिख दिया, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा बच्चों, तो इसका टोटल करना होगा। चलिए टोटल कर लेते हैं, तो कितना आएगा बताऊं आपको। देखो सत्तर और पचास, जल्दी से जोड़ो, सत्तर और पचास कितना होगा, सात पाँच सात और पाँच कितना होता है बारह, यानी कि एक सौ बीस, ठीक है। एक सौ बीस और अस्सी दो सौ हो जाएगा, दो सौ, दो सौ और दो और ये नब्बे, दो सौ नब्बे, दो सौ नब्बे और साठ कितना हो जाएगा बच्चों, दो सौ नब्बे, दस इसमें या तो तीन सौ, तीन सौ पचास, ठीक है। तीन सौ पचास में पचास जोड़ देंगे तो चार सौ। देखो बच्चों इसका टोटल कितना आ गया, फोर हंड्रेड, बराबर। अब उसके बाद हम लोगों को थीटा का वैल्यू निकालना है, तो क्या फॉर्मूला मैंने आप लोगों को बताया था, ऊपर क्या लिखोगे तो इधर जो रहेगा ना वो ऊपर लिखने का क्या है, फिफ्टी, ठीक है। फिर नीचे क्या आता है, तो इसी का टोटल, टोटल कितना है फोर हंड्रेड। फिर इधर मल्टीप्लाई करने का किससे, थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी डिग्री से, ओके। तो चलो अब इसको सॉल्व कर लो, आ जाएगा आंसर। अलग से सॉल्व करने का याद रखो, ठीक है। देखो जीरो जीरो गया, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी, है ना। फिर इसको आठ से कैंसिल करो तो आठ से जाएगा, एट फोर ज़ा थर्टी टू, इसमें से यस कितना आया बच्चों, फोर्टी फाइव डिग्री। यानी कि ये देखो इंग्लिश के लिए सेंट्रल एंगल कितना आ गया, फोर्टी फाइव डिग्री, ओके। अब चलिए आगे चलते हैं, अभी नेक्स्ट वाला कर लेते हैं। तो इसके लिए देखो यहाँ पे सेवेंटी लिखेंगे, नीचे क्या आएगा बच्चों फोर हंड्रेड, इधर आ जाएगा थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी। अब इसको सिंप्लीफाई कीजिए तो सत्तर चार सौ into three hundred and sixty, ठीक है। तो ज़ीरो ज़ीरो गया बराबर, फिर ये वाले ज़ीरो से ये वाला ज़ीरो गया। अब इसको फोर से कैंसिल करो तो फोर नाइन से थर्टी सिक्स, मल्टीप्लाई करो नाइन सेवन से क्या होता है बच्चों सिक्सटी थ्री, तो यहाँ पे आ गया सिक्सटी थ्री डिग्री, ठीक, सही है ना। फिर उसके बाद साइंस का कर लेते हैं, तो देखो यहाँ पे अस्सी, इधर क्या आएगा four hundred into three hundred and sixty degree. चलिए अभी इसको भी सिंप्लीफाई कर लेते हैं। जीरो जीरो गया, ये वाले जीरो से ये वाला जीरो गया, फोर वन ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, मल्टीप्लाई करो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व, वन आया, टू थ्री ज़ा सिक्स वन सेवन, यहाँ पे आ गया बच्चों सेवेंटी टू डिग्री, ठीक है। वैसे ही आगे का भी करना है, तो यहाँ पे नब्बे नंबर है, कितने में से चार सौ में से मल्टीप्लाई करोगे थ्री हंड्रेड सिक्सटी डिग्री से, ठीक है। तो अब क्या होगा, देखो यहाँ पर नब्बे, ये रहा चार सौ, ये रहा तीन सौ साठ, जीरो जीरो गया, ये वाला जीरो से ये वाला जीरो गया, फोर फोर नाइन से थर्टी सिक्स, नाइन नाइन से एटी वन, मतलब यहाँ पर आ गया बच्चों एटी वन डिग्री, ठीक है। वैसे ही इसका भी करना चाहिए हम लोगों को, तो करते हैं। अ, देखो चार सौ में से आ, मतलब आ, कितने नंबर मिले, साठ ना, यस। चलो इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ज़ीरो ज़ीरो गया, ये वाले ज़ीरो से ये वाला ज़ीरो गया, फिर फोर वन ज़ा फोर, फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, नाइन सिक्स ज़ा क्या होता है तो फिफ्टी फोर होता है। यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों फिफ्टी फोर डिग्री, ठीक है। अब लास्ट वाला देख लीजिए, fifty upon four hundred into three sixty, यही है ना, यस। देखो ज़ीरो ज़ीरो गया, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी, ठीक है। फिर आठ से इसको कैंसिल करेंगे तो आठ से कैंसिल कर, यही आएगा बच्चों फोर्टी फाइव डिग्री। चलिए लिख देते हैं हम लोग फोर्टी फाइव डिग्री, है ना, क्योंकि यहाँ पे भी वही था सेम टू सेम, तो आ गया। चलो अब इसका टोटल करते हैं, देखते हैं तीन सौ साठ आता है क्या। तो पाँच तीन आठ, आठ दो दस, दस एक ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पाँच बीस, फिर छः चार दस, दस सात सत्रह, सत्रह और सत्रह, सत्रह और आठ, एक मिनट, सत्रह और पाँच बाईस, बाईस आठ तीस, तीस चार चौंतीस, दो छत्तीस, यानी कि देखो बच्चों कितना आया इसका टोटल 360 डिग्री आया ना, मतलब हमने ये जो कैलकुलेशन किया है वो एकदम सही है, ठीक है। अब उसके बाद आप लोगों को क्या करना है, तो यहाँ पे जो एंगल्स हैं इन्हें आपको यहाँ पे पाई डायग्राम में दिखा देना है, बस इतना सा ही काम करना है, ठीक है। तो चलिए अभी आप लोग मेरे साथ साथ करते जाइए, मेरे साथ साथ करोगे अच्छे से समझ में आएगा, ओके। ये हमारा पाई डायग्राम है, यहाँ पे लिखते हैं पाई डायग्राम, ठीक है। तो क्या करना होता है सबसे पहले, तो सेंटर तो आप लोगों को पता ही होगा, ये रहा हमारा सेंटर, है ना, बीच में आ रहा है क्या, मेरा थोड़ा सा इधर उधर हो जा रहा है क्योंकि मैंने ऐसे ही बनाया ना गोला इसके लिए। हाँ चलो, अब उसके बाद आप लोग क्या करोगे, तो एक सीधी सी लाइन खींचिएगा स्केल की मदद से, कहीं से भी खींच दो, चलो हम लोग ऐसे खींच देते हैं, ठीक। अब उसके बाद यहाँ पे देखो पहला एंगल कितने डिग्री का है, मतलब ये वाला जो इंग्लिश सब्जेक्ट है बच्चों, इसमें थीटा कितना है 45 डिग्री। तो आप ले लीजिएगा अभी प्रोटेक्टर और 45 डिग्री का एंगल बनाइए, 45 डिग्री मेजर करो, कहाँ पर आएगा 40, और ये रहा 45, यस यहाँ पर आएगा बच्चों 45, ठीक है। अब एक लाइन खींच दो, अच्छे से करना एकदम देख देख के ध्यान से, ठीक। ये रहा 45 डिग्री। ये कौन सा सब्जेक्ट है, तो ये है आपका इंग्लिश, इधर आपको लिख करके बताना पड़ेगा। ये 45 डिग्री है और मैं थोड़ा छोटा छोटा लिख रही हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा सा ही जगह है ना, इधर लिख देंगे हम लोग इंग्लिश, समझे। फिर उसके आगे क्या है देखो मराठी, मराठी में कितना 63 डिग्री, तो फिर से आपको ये ले लेना है प्रोटेक्टर और 63 डिग्री का एंगल इधर बनाइएगा, ठीक है। तो ऐसे रखिए और 63, तो 10 20 30 40 50 60 और 63 मतलब यहाँ पर आएगा, ठीक है बच्चों। देखो ऐसे, फिर एक लाइन खींच दीजिए, ठीक, ये कितना डिग्री है? 63 डिग्री। कौन सा सब्जेक्ट है? मराठी। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? मराठी। ठीक, समझे ना? फिर उसके बाद क्या है बच्चों? 72 डिग्री। तो फिर से आप प्रोटेक्टर ले लीजिएगा और 72 डिग्री का एंगल बनाइए। बस आपको एंगल बनाते जाना है ऐसे ऐसे करके। 60 क्या था? 72। देखो 72 कहाँ पे आएगा? तो इधर से लोअर वाला काउंट कीजिएगा, ऐसे रख रहे हो ना तो लोअर वाला यानी कि नीचे वाला काउंट करना, ठीक है। तो 70 और ये 2 यहाँ पर आ जाएगा बच्चों 72 डिग्री, ठीक है। फिर से यहाँ से लाइन खींच दो। ये कौन सा सब्जेक्ट है? साइंस। तो यहाँ पर हम लिख देंगे साइंस, जो कितना है? 72 डिग्री, ठीक। फिर उसके आगे देखो 81, अब फिर से इधर रखो और 81 डिग्री का एंगल बनाओ, यही तो हमको करते जाना है। 80 और 81, ये देखो ऐसे, ठीक। ये हो गया 81। और ये कौन सा सब्जेक्ट है? मैथमेटिक्स। तो यहाँ पे हम लोग लिख देते हैं बच्चों मैथमेटिक्स, ठीक है ना। फिर उसके आगे क्या है? तो सोशल साइंस में कितना डिग्री दिया गया है? 54 डिग्री। तो फिर से आपको ये लेना है और 54 डिग्री का एंगल बनाइएगा। कैसे रखेंगे? ऐसे रखेंगे ना, ऐसे रखिए। चलो देखते हैं 54 कहाँ पे आएगा। अरे ये कहाँ जा रहा है? मेरा तो सरक जा रहा है। चलो कोई नहीं, 10 20 30 40 50 और ये 4 आगे जाएगा तो यहाँ पर कहीं पर आ जाएगा 54। जी हाँ, इस तरीके से। फिर हम इसको ऐसे करके ज्वाइंट कर देते हैं, ठीक। ये कितना डिग्री है? तो 54 डिग्री है, ठीक। और सब्जेक्ट है आपका सोशल साइंस, तो इसमें मैं छोटा छोटा लिख देती हूँ। ये हो गया सोशल और ये रहा हमारा साइंस, ठीक है। अब जो लास्ट में बचा है ना बच्चों, ये क्या हो जाएगा? तो ये जो लास्ट में है ये क्या है? हिंदी का कितना? 45 डिग्री। तो ये अपने आप ही 45 डिग्री हो जाएगा। चाहो तो आप मेज़र करके भी देख सकते हो। और कौन सा सब्जेक्ट है? हिंदी। तो यहाँ पर हम लोग लिख देंगे बच्चों हिंदी। बस पाई डायग्राम आपका बन करके तैयार हो गया। देख लीजिए, ऐसे ही बनाना है। बताइए कितना आसान है, है ना।
देख लीजिए। तो क्वेश्चन नंबर टू भी हमने कंप्लीट कर लिया, ऐसे ही करना है। बच्चों अभी हम लोग सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री। तो देखिएगा थर्ड क्वेश्चन में क्या दिया है, in a tree plantation programme the number of trees planted by students of different classes is given in the following table. यानी कि ये टेबल में क्या दिया है बच्चों, तो एक ट्री प्लांटेशन प्रोग्राम था जिसमें अलग-अलग क्लास के बच्चों ने क्या किया बच्चों, जो ट्रीज थे ना उनको प्लांट किया। जैसे कि फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चों ने कितने नंबर ऑफ ट्रीज को प्लांट किया, तो फोर्टी, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पे आगे सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है, ठीक है। हमें क्या करना है, तो पाई डायग्राम की मदद से ये जो इन्फॉर्मेशन है इसे रिप्रेजेंट करना है, ठीक है बच्चों। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अगेन हमको क्या करना है, इस प्रकार से टेबल बना लेना है जिसके अंदर कितने कॉलम्स रहेंगे, तो टोटल तीन कॉलम्स रहेंगे, ठीक है। पहले कॉलम में क्या आएगा बच्चों, तो यहाँ पे क्या लिखा है, स्टैंडर्ड, तो यहाँ पर हम लोग लिखेंगे स्टैंडर्ड, ठीक है। फिर उसके बाद इधर हम क्या लिखेंगे, तो देखो क्या है, नंबर ऑफ ट्रीज, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों नंबर ऑफ ट्रीज, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या आएगा, मेजर ऑफ सेंट्रल एंगल यानी कि थीटा। तो चलिए फिर स्टैंडर्ड लिखते जाते हैं। तो पहला कौन सा स्टैंडर्ड है, फिफ्थ स्टैंडर्ड। फिफ्थ स्टैंडर्ड में फ्रीक्वेंसी यानी कि नंबर ऑफ ट्रीज कितने हैं, तो चालीस, यानी कि फिफ्थ स्टैंडर्ड के बच्चों ने इतने नंबर ऑफ ट्रीज लगाए, ओके। फिर सिक्स स्टैंडर्ड का देख लेते हैं, इसको थोड़ा नीचे लेते हैं। सिक्स स्टैंडर्ड के बच्चों ने कितने ट्रीज प्लांट किए, तो फिफ्टी। फिर सेवन स्टैंडर्ड का देख लो, तो सेवन स्टैंडर्ड के बच्चों ने सेवेंटी फाइव, इसके सीधे में यस यहाँ पे लिख दीजिएगा सेवेंटी फाइव। फिर एट स्टैंडर्ड हम लोग देख लेते हैं बच्चों, तो एट स्टैंडर्ड के बच्चों ने फिफ्टी ट्रीज को प्लांट किया, तो इसके सीधे में ही लिखिएगा यस। फिर उसके बाद नाइन स्टैंडर्ड का कितना दिया है, सेवेंटी, तो यहाँ पे हम लोग नाइन स्टैंडर्ड का ले लेते हैं सेवेंटी, और लास्ट में है टेन स्टैंडर्ड जिसका हम लोग ले लेते हैं बच्चों सेवेंटी फाइव, है ना, सेवेंटी फाइव ही दिया है, यस लिख लिया हमने। अब उसके बाद हम क्या करेंगे, तो इसका टोटल कर देंगे। चलिए फिर इसका टोटल करते हैं, तो ये ज़ीरो पाँच पाँच दस का ज़ीरो, फिर एक इधर आ गया, फिर चार पाँच नौ, नौ और सात कितना होता है सोलह, सोलह और पाँच इक्कीस, इक्कीस और ये सात, तो ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट और ये one, twenty nine, twenty nine और ये सेवन, तो कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स। देखो बच्चों क्या आ गया थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी, ठीक है। अब उसके बाद हम लोग यहाँ पे क्या निकालेंगे, तो मेजर ऑफ सेंट्रल एंगल यानी कि थीटा। तो कैसे निकाला जाता है, यहाँ पे क्या है फोर्टी, इसे लिख दीजिएगा। फिर इसका टोटल कितना है थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे बच्चों थ्री हंड्रेड सिक्सटी। फिर मल्टीप्लाई करना होता है किससे, थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी से, ठीक है। अब देखो बच्चों यहाँ पे आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, आंसर आपको मिल जाएगा फटाक से। कैसे, देखो ये भी थ्री हंड्रेड सिक्सटी, ये भी थ्री हंड्रेड सिक्सटी, तो थ्री हंड्रेड सिक्सटी से थ्री हंड्रेड सिक्सटी कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो आपको बता ही देती हूँ एक करके, फिर उसके आगे का हम लोग डायरेक्टली करेंगे। देखो जीरो जीरो गया, थर्टी सिक्स से थर्टी सिक्स गया, बराबर। यहाँ पे बचा क्या फोर्टी, तो हम क्या लिख देंगे फोर्टी डिग्री, ठीक है।
उसी प्रकार से आगे भी करना है। तो देखो क्या है, फिफ्टी अपॉन में आएगा three sixty into three sixty, तो थ्री सिक्सटी से थ्री सिक्सटी कैंसिल, बोलो क्या आया, फिफ्टी डिग्री। वैसे ही यहाँ पे भी होगा seventy five upon three sixty into three sixty. आपको पूरा कैलकुलेशन करके दिखाना है, ऐसा नहीं कि आप डायरेक्टली लिखते जाओगे, ऐसे मत कीजिएगा, ठीक है। जैसे मैं बता रही हूँ ना वैसे ही करना है। फिर यहाँ पे फिफ्टी, तो फिफ्टी लिखा, अपॉन में three sixty into three sixty degree, ठीक है। तो थ्री सिक्सटी से थ्री सिक्सटी कैंसिल हो गया, यहाँ पे क्या आ गया बच्चों, फिफ्टी डिग्री, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पे आएगा seventy upon three sixty into three sixty degree, तो थ्री सिक्सटी से थ्री सिक्सटी कैंसिल, यहाँ पे आ गया बच्चों सेवेंटी डिग्री। उसके बाद ये सेवेंटी फाइव है, तो हमने लिखा seventy five upon three sixty into three sixty, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सेवेंटी फाइव डिग्री, ठीक है। अब इन सभी का टोटल करेंगे तो कितना आएगा, तो इसका टोटल आएगा बच्चों थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी। चाहो तो करके देख सकते हो, क्योंकि देखो ना ये सारे नंबर सेम टू सेम है ना, चालीस चालीस पचास पचास, तो जब हमने इसका टोटल किया तो इतना आया, तो इसका भी टोटल उतना ही आएगा ना, ठीक है। अब उसके बाद हमें यहाँ पे ड्रॉ करना है बच्चों पाई डायग्राम। तो पाई डायग्राम कैसे बनाया जाता है आप तो जानते ही हैं, है ना। क्या करेंगे हम लोग, एक लाइन तो सबसे पहले खींच देंगे। तो ये लीजिए, हमने स्केल की मदद से खींचना है, ठीक है। ये मैंने लाइन खींच दी। अब उसके बाद से एंगल बनाते जाएंगे, तो देखिए पहला एंगल कितने डिग्री का है, फोर्टी डिग्री का, तो ले लीजिएगा प्रोटेक्टर और यहाँ पे फोर्टी डिग्री का एंगल बना लीजिए, ठीक है। ये लाइन मुझे ना थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी लग रही है, सीधी लाइन खींचती हूँ, ठीक। अब लग रहा है ना सीधी सीधी लाइन, यस, चलिए अच्छी बात है। फोर्टी डिग्री का एंगल बना लीजिएगा, तो इधर रखिए इसको और एंगल बनाइए फोर्टी डिग्री, दस बीस तीस चालीस, ये लीजिए यहाँ पर आ गया और यहाँ से हम इसको ज्वाइन कर देते हैं, ठीक। हम्म, इसमें कौन सा स्टैंडर्ड है बच्चों, फिफ्थ स्टैंडर्ड, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं स्टैंडर्ड फिफ्थ, और ये एंगल कितने डिग्री का है, चालीस डिग्री का। फिर नेक्स्ट वाला है पचास डिग्री, तो फिर से इसे आप लोग यहाँ पे रखिएगा इस प्रकार से, ऐसे। फिफ्टी कहाँ पे आएगा, दस बीस तीस चालीस पचास, यहाँ पे, ठीक है। अब उसके बाद ऐसे करके इसको ज्वाइंट कर दो, एक मिनट रुको, यस सही है ना अब तो, हाँ। ये कौन सा स्टैंडर्ड है, तो सिक्स स्टैंडर्ड, यहाँ पे हम लिख देंगे बच्चों सिक्स, और ये एंगल कितने डिग्री का है, फिफ्टी डिग्री का, यहाँ पे लिख देंगे फिफ्टी डिग्री। वैसे ही आगे भी करते जाइए सेवेंटी फाइव डिग्री, तो अब यहाँ पे रखिए सेवेंटी फाइव डिग्री मेजर कीजिएगा, दस बीस तीस चालीस पचास साठ सत्तर, सत्तर और ये पाँच आगे जाना है, तो ये हो गया सेवेंटी फाइव।
ठीक, यहाँ पे देखो क्या आ जाएगा बच्चों, 75 डिग्री। और कौन सा स्टैंडर्ड है, तो ये है आपका सेवन स्टैंडर्ड, तो यहाँ पे हम लिख देंगे सेवन। ठीक है, फिर यहाँ पे अगला क्या है, अच्छा ये तो हो गया ना। फिर नेक्स्ट है 50 डिग्री, तो अगेन 50 डिग्री यहाँ पे मेज़र कीजिएगा, मेरे साथ साथ करते जाइए। 50 कहाँ पे आएगा, तो 50 आ जाएगा यहाँ पर, लिख देते हैं 50 डिग्री। कौन सा क्लास, एट्थ क्लास। फिर उसके बाद ये वाला देख लीजिए, एट्थ के बाद नाइन्थ में कितना है, 70 डिग्री, तो यहाँ पे रखो, फिर से 70 डिग्री का एंगल बना लो, 70 यहाँ पर आएगा। ठीक है, तो ये लीजिए, यहाँ से हम लोग इसको ज्वाइंट कर देते हैं। यस, ये हो गया हमारा 70 डिग्री। ठीक है, और ये जो बचा हुआ रहेगा ना, ये हो जाएगा 75। थोड़ा इसको भी मेज़र करके मैं देख लेती हूँ। यस, 75, ठीक है, सही है। तो ये कितना हो गया, ये देखो पूरा मिट गया। आपका नहीं मिटेगा क्योंकि आप तो, ये मेरा मार्कर है ना, इसकी वजह से मिट रहा है, हाथ लगने की वजह से। ठीक है, चलो कोई नहीं। कौन सा क्लास है ये, नाइन्थ क्लास, और ये लास्ट में आ जाएगा बच्चों 75 डिग्री। इसे आपको मेजर करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो बचा वो 75 डिग्री ही होगा। कौन सा क्लास है, टेंथ क्लास, मतलब, अ, टेंथ क्लास का ये कितना डिग्री, 75 डिग्री। ठीक है, तो देख लीजिए बच्चों, इसी तरीके से आपको ये पाई डायग्राम बनाना है, है ना। हर एक क्वेश्चन में तो हम लोग वही कर रहे हैं। ओके, तो समझ में आया ही होगा आप लोगों को, तो इसे आप लोग लिख लो। फिर उसके बाद हम लोग देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4। चलिए बच्चों, अभी हम लोग सॉल्व करते हैं क्वेश्चन नंबर 4। तो देखो इसमें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो यहाँ पे फ्रूट्स दिए गए हैं और ये क्या है, परसेंटेज ऑफ डिमांड। जैसे कि मैंगो के लिए कितना डिमांड है बच्चों, 30% का, ठीक है। स्वीट लाइम के लिए कितना है, 15% का, ठीक है। इसी तरीके से ये सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है और इसे हमें क्या करना है, तो पाई डायग्राम की मदद से रिप्रेजेंट करना है, ठीक है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। तीन कॉलम्स हम लोग बनाएंगे। पहले कॉलम में क्या आएगा बच्चों, फ्रूट्स, तो यहाँ पर लिखिएगा फ्रूट्स, ठीक है। फिर सेकेंड वाले में क्या लिखोगे, परसेंटेज ऑफ डिमांड, तो यहाँ पे लिख दीजिए बच्चों परसेंटेज ऑफ डिमांड, ठीक है। और यहाँ पे क्या आएगा, मेजर ऑफ सेंट्रल एंगल यानी कि थीटा, ठीक है। चलिए यहाँ पे हम लोग फ्रूट्स के नाम लिखते जाते हैं। तो पहला नाम क्या है बच्चों, मैंगो, तो यहाँ पर हम लिख देंगे मैंगो, जिसकी डिमांड कितनी है, 30% की, तो यहाँ पे लिख दिया 30, ठीक है। फिर आगे देखिएगा स्वीट लाइम का कितना है, 15, तो यहाँ पे मैं लिखूंगी स्वीट लाइम और यहाँ पे लिख देंगे 15, ठीक है। फिर आगे क्या है बच्चों, एप्पल, तो यहाँ पे लिख देंगे एप्पल्स, कितना? ट्वेंटी फाइव, ये लीजिए लिख दिया। फिर अगला है हमारा चीकू ट्वेंटी, और लास्ट में है बच्चों ऑरेंजेस, मतलब ऑरेंज, ऑरेंज कितना? तो दस, यहाँ पे लिख दिया हमने दस, ठीक है। अब उसके बाद हमें क्या करना होगा, तो इसका टोटल करना होगा। चलिए फिर कर देते हैं। तो तीस और पंद्रह कितना होता है? पैंतालीस, पैंतालीस और एक मिनट ऐसे ही करते हैं, पाँच पाँच दस का जीरो, एक आया, तीन एक चार, चार दो छः, छः दो आठ, आठ एक नौ एक दस, कितना आ गया बच्चों? सौ। वैसे ये परसेंटेज था ना तो सौ तो आना ही था, है ना, क्योंकि हंड्रेड परसेंट में से ये सारा दिया गया था, हंड्रेड में से तीस परसेंट, हंड्रेड में से फिफ्टीन परसेंट, ठीक है, इस प्रकार से। अब चलिए हम लोग थीटा का वैल्यू निकाल लेते हैं। तो ये कैसे मिलेगा बच्चों, देखो यहाँ पे क्या है तीस लिख देंगे, फिर इसका टोटल कितना आया है यहाँ पे लिख देते हैं टोटल, इसका टोटल है हंड्रेड, तो यहाँ पे हम लिख देंगे बच्चों हंड्रेड और मल्टीप्लाई करेंगे थ्री सिक्सटी से, ठीक है। चलिए फिर इसको कैंसिल करते हैं, तो ज़ीरो से एक मिनट इधर मत कीजिएगा, अलग से ही सॉल्व किया करो, है ना, नहीं तो पूरा इसमें करने जाओगे पूरा बहुत बेकार दिखेगा, इसीलिए अलग से उसको करने का, ठीक है। जीरो जीरो गया, ये वाले जीरो से ये वाला जीरो गया, अब थ्री से मल्टीप्लाई कर दो, थ्री सिक्स का क्या होता है बच्चों एटीन होता है, वन आ गया, थ्री थ्री से नाइन वन टेन, मतलब क्या आ गया one hundred and eight degree, ठीक है। ये डिग्री है, जीरो दिख रहा है ना बहुत बड़ा सा, पर ये छोटा सा डिग्री है, समझे। फिर अगला वाला देख लो, यहाँ पे fifteen upon hundred into three hundred and sixty, चलिए करते हैं इसको भी, जीरो से जीरो गया, फिर फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, और टू से इसको कैंसिल करते हैं, टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, एटीन थ्री ज़ा क्या होता है बच्चों फिफ्टी फोर होता है, तो यहाँ पे आ जाएगा फिफ्टी फोर, एटीन थ्री ज़ा फिफ्टी फोर ही होता है ना, यस। चलो आगे चलते हैं, ये रहा पच्चीस upon hundred into three hundred and sixty degree, तो देखो twenty five upon hundred into three hundred and sixty, तो ज़ीरो से एक मिनट, ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल मत करो, यहाँ पर एक काम करते हैं, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा, सही है ना, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा क्या होता है हंड्रेड होता है, फिर इसको फोर से कैंसिल करो तो फोर नाइन ज़ा थर्टी सिक्स, देखो बच्चों कितना आ गया ninety degree, okay ninety degree ही आएगा, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं नाइन्टी डिग्री। समझ में आया ना क्या किया हमने, देखो पहले तो इसको कैंसिल किया इन दोनों को, ट्वेंटी फाइव वन ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव फोर से क्या होता है हंड्रेड होता है, बराबर। फिर हमने इसको फोर से कैंसिल कर दिया तो फोर नाइन से क्या होता है थर्टी सिक्स, और, और ये वाला जीरो यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब आगे देख लीजिए, twenty upon hundred into three hundred and sixty, ठीक है, तो twenty upon hundred into three sixty, तो ज़ीरो से ज़ीरो गया, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, अब इसको फाइव से कैंसिल करते हैं तो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, इसमें से वन बचेगा फाइव टू ज़ा टेन, कितना आ गया बच्चों सेवेंटी टू डिग्री, ठीक है। वैसे ही यहाँ पे कर लेते हैं, तो ये हंड्रेड, ये थ्री हंड्रेड एंड सिक्सटी, तो अब क्या होगा देखो Ten upon hundred into three sixty. तो ज़ीरो से ज़ीरो गया, ये वाले ज़ीरो से ये वाला ज़ीरो, कितना बचा? थर्टी सिक्स ओनली। तो यहाँ पे हम लिख देते हैं बच्चों थर्टी सिक्स परसेंट, परसेंट नहीं डिग्री। ठीक है, अब इसका टोटल करो, टोटल कितना मिलना चाहिए? तीन सौ साठ ही मिलना चाहिए। चलो एक बार चेक करते हैं मिल रहा है क्या। तो आठ चार बारह, बारह और दो बारह, एक मिनट, बारह और ये छः अट्ठारह दो बीस, ठीक। फिर पाँच सात तीन दस, दस नौ उन्नीस, उन्नीस और पाँच कितना होता है? चौबीस, पच्चीस छब्बीस, फिर एक और ये दो। देखो बच्चों तीन सौ साठ आया ना, बस यही तो हमको चाहिए था। ठीक है, तो यहाँ पर हमने थीटा निकाल लिया है। अब हमें क्या करना है, तो पाई डायग्राम बनाना होगा। तो पाई डायग्राम बनाने के लिए आपको सबसे पहले क्या बनाना होता है बच्चों? यस, सर्कल बनाना होता है इस प्रकार से। ठीक है, फिर सर्कल में क्या करने का, एक सीधी सी लाइन खींचने का, कहीं भी भी खींच सकते हो, आपकी मर्जी, ऐसे भी खींच सकते हो, पर मैं तो ऐसे ही खींच रही हूँ। ठीक है, चलिए ये लीजिए हमने लाइन खींच दिया। अभी हम क्या करेंगे बच्चों, तो एंगल बनाते जाएंगे। पहला एंगल देखो 108 डिग्री का बनाना है हम लोगों को, तो प्रोटेक्टर ले लेना और यहाँ पे रखना 108 डिग्री का एंगल बनाना। ठीक है, 108 कहाँ पे आएगा, तो 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100, 108 लगभग लगभग यहाँ पर आएगा। ठीक है, और फिर इसको ऐसे खींच दो लाइन। ठीक, कौन सा फ्रूट है? मैंगो। तो यहाँ पे हम लिख देंगे बच्चों मैंगो। डिग्री कितना? 108। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला यहाँ पे क्या है बच्चों, 54 डिग्री। तो फिर से आप इधर रखिएगा इसको और 54 डिग्री का एंगल बनाइए अभी इस टाइम पे। तो 54 50 के आगे आएगा, मतलब यहाँ पर। चलिए ठीक, कितना डिग्री? 54 डिग्री यहाँ पे हम लिख देते हैं 54। ठीक है, और फ्रूट का नाम क्या आ जाएगा? Sweet lime. चलिए यहाँ पे थोड़ा छोटा लिखना पड़ेगा, जगह कम है ना इसके लिए। ठीक, फिर उसके आगे 90 डिग्री, तो 90 कहाँ पर आएगा? देखो ऐसे रखेंगे, 90 तो एकदम सीधा सीधा आएगा, हम तो जानते ही हैं। 90, 90 यहाँ पे आ जाएगा। चलिए अभी यहाँ से लाइन खींच देते हैं।
यहाँ पे फ्रूट का नाम क्या दिया है? एप्पल। देखो 90 वाले में एप्पल, तो यहाँ पे हम लिख देंगे बच्चों एप्पल। फिर अगला क्या है? 72 डिग्री, तो 72 इधर रखिए और मेज़र कीजिए। देखो 72 कहाँ पे आएगा? यहाँ पर आएगा 72, ठीक है। फ्रूट का नाम देख लीजिए चीकू, तो इसमें हम लोग लिख देंगे बच्चों चीकू, ठीक है। फिर आगे देख लीजिए क्या है लास्ट में, ऑरेंज। तो ये जो बचा हुआ है ना बच्चों, ये क्या हो जाएगा आपका 36 डिग्री ही होगा, और इसमें क्या है ऑरेंज, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं ऑरेंज, ठीक, समझे कि नहीं? तो आप लोग देख सकते हो बच्चों, हमने यहाँ पे ये पाई डायग्राम बना लिया है। अब आपको काफ़ी इजी लग रहा होगा, है ना। इस टाइप के हमने चार क्वेश्चन सॉल्व किए, तो अब तो आपको समझ में आ ही गया होगा। सिंपल सी बात है, तीन कॉलम बनाना होता है, जिसमें से दो कॉलम में क्या लिखना है वो तो ऑलरेडी क्वेश्चन में दिया रहता है, और तीसरे वाले में क्या करने का, थीटा फाइंड आउट करने का, कैसे निकाला जाता है फॉर्मूला भी मैंने आपको सिखा दिया है, ठीक है। तो आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक। देख लो फोर्थ क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हुआ।